loksabha chunav के बाद अब प्रदेश में होने वाले पंचायती राज chunav को लेकर राजस्थान सरकार बड़े एक्शन मोड में नजर आ रही है। पूर्ववर्ती सरकार में बने नए जिलों के सीमांकन को लेकर राजस्थान सरकार जल्द ही कोई फैसला कर सकती है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं the nagari news. दरअसल इस साल नवंबर दिसंबर में प्रदेश के 15 जिलों में पंचायत राज chunav होने हैं। ऐसे में सरकार की यह कोशिश है कि इन जिलों के साथ साथ नए जिलों में भी chunav कराए जाएं, इसलिए सीमांकन आवश्यक है। बीते दिनों पंचायती राज विभाग ने नए जिलों में शामिल panchayat और जिला परिषदों के सीमांकन का काम शुरू भी किया था, लेकिन loksabha chunav की आचार संहिता लगने के कारण सीमांकन का काम रुक गया। अब आचार संहिता खत्म होने के बाद सीमांकन का काम पूरा किया जाएगा। इसके बाद इन जिलों में chunav के लिए प्रस्ताव तैयार कर उच्च स्तर से मंजूरी के बाद राज्य निर्वाचन आयोग को भेजा जाएगा। राजस्थान में इस साल नवंबर दिसंबर में अलवर, बांसवाड़ा, बाड़मेर, चित्तौड़गढ़, चूरू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, जालोर, झुंझुनू, पाली, सिरोही और टोंक में पंचायतों और जिला परिषदों के chunav होंगे। सीमांकन प्रक्रिया पूरी होने के बाद 19 जिलों में chunav होंगे। इनमें बलोतरा, बायवार, अनूपगढ़, डीडवाना, कुचामन, डीग, दूदू, गंगापुर सिटी, जयपुर उत्तर, जयपुर दक्षिण, कोटपुतली, खैरथल, नीमकाथाना, फालोदी, सांचौर, जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण, केकड़ी और शाहपुरा शामिल है। बता दें, राजस्थान की पूर्ववर्ती गहलोत सरकार ने विधानसभा chunav से ठीक पहले 17 नए जिले बनाने की घोषणा की थी, जिसके बाद राजस्थान के कुल जिलों की संख्या 33 से बढ़कर 50 हो गई। लेकिन कुछ जिलों की घोषणाओं को लेकर सवाल भी उठे थे। विधानसभा chunav के बाद प्रदेश में भाजपा की सरकार बन गई। अब ब्यूरोक्रेसी में यह संशय भी बना हुआ है कि सभी नए जिलों के सीमांकन का काम शुरू हो या कुछ जिलों को छोड़ दिया जाए। इस बारे में आचार संहिता हटने के बाद अधिकारी उच्च स्तर से मार्गदर्शन भी लेंगे। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए the nagari news के साथ।